अभी सब के दिमाग में एक ही तारीख चल रही है तीन माई क्या तीन माई के बाद लॉकडाउन खुल जाएगा? सभी भारतियों के दिमाग में अभी यही सवाल उठ रहे हैं कई एक्सपर्ट्स का मानना है कि कोरोना वाइरस की अस्ति तस्वीर माई के अंत और जून के शुरुवाती हफ्तों में ही डिखाई पड़ सकती है तब जब कोरोना अपनी पीक पर होगा और अगर कोरोना वाइरस अपनी पीक पर होगा तो भला लॉकडाउन किस तरीके से होगा? या कितना लंबा खिच जाएगा? सोच कर देखिए ये एक बहुत बड़ा सवाल है बहुत से वग्यानिक इसी सवाल के उत्तर को ढूडने में लगे है अमेरिका की दे बॉस्टन कंसल्टिंग ग्रूप यानगी बी सी जी ने जॉन हॉपकिन्स यूनिवरसिटी के डेटा के अधार पर दुनिया के 20 देशों का कोरोना चार्ट तयार किया है इस चार्ट के मताविक चीन को छोड़कर बाकी देशों में जुलाई से पहले लॉकडाउन कोलना संभब नहीं है लेकिन अगर लॉकडाउन हटा दिया जाता है चाहे किनी भी वजहों से हो बॉस्टन कंसल्टिंग ग्रूप के हिसाब से ऐसा नुमान लगाया जा रहा है कि भारत में लॉकडाउन सितंबर तक खोलना ही सेफ हो सकता है लेकिन अगर उसके पहले लॉकडाउन हटा दिया जाता है तो भारत के मेडिकल विवस्ता को देखते हुए कोरोना के मरीजों की भारी वृद्धी हो सकती है बी सी जी ने ये रिपोर्ट अब तक के हालातों को देखते हुए बनाएं और इसी रिपोर्ट के अधार पर कहा जा रहा है कि लॉकडाउन अगर सितंबर से पहले खोला गया तो भारी तबाही हो सकती है भारत पे बी सी जी किस रिपोर्ट में हर देश के आंकड़े हैं कौन से देश में कब कोरोना मरीज पाया जाएगा कब उस देश में सबसे ज्यादा मरीज संक्रमित होने वाले हैं और इसी डाटा के अधार पर सारे अनुमान लगाया जा रहा है इस रिपोर्ट के मताबिक भारत ने समय रहते लॉकडाउन की घोश्टना तो कर दी थी पर विश्वास कर रहे हैं वहीं वैलूर के क्रिश्चन मेडिकल कॉलेज से रिटायर क्लिनिकल विरोलोजिस्ट पी जेकब जॉन की मताबिक अगर भारत में तीन मई को लॉकडाउन खुला तो कोरोना के मामले बहुत तेजी से बढ़ सकते और विना तयारी के इसे संभाल पाना बहुत ही ज्यादा मुश्किल हो जाएका तीन मई तक लॉकडाउन आसानी से हटाया जा सकता था अगर वक्त रहते वेंटिलेटर पीपी किट और कॉरिंटीन सेंटर बना लिये जाते तो और भारत अभी इसे बہ midst पीछे है और यहीं अन्मान लगाया जा रहा है कि भारत में कोरोना के मरीज मै—जून में सबसे जियादा पाय जाएंगे भारत की सरकार का खुद यही मानना है कि मई के महीने में कोरोना के मिरीज सबसे जियादा मिलेंगे और उसके बद ही कोरोना के मरीज़ों में कम ही आएईगी अलनकि ग्रियमंत्राले का इस पर कहना है कि बाकी मुलकों के मुकाबले भारत में अभी बहुत कम मरीज है सुत्रों के नुसार भारत में टस्टिंग की संख्या बढ़ा दी गई है और आने वाले समय में अधिक से अधिक कोरोना मरीज हमें मिल सकते हैं जाहिर सी बात ही कोरोना के मामलों को पीक पर पहुचेने से पहले भारत की सरकार इस से निपटने के लिए पहले सही तैयारी कर रही है और तैयारी करनी भी पड़ेगी और जाब के मुख्यमंतरी अमरेंदर सिंग खुद ये कह रहे हैं कि भारत में कोरोना जून माई के महीने में अपनी पीक पर होगा पर उस समय भारत के 80-85 पतिज़त हिस्से संभावित रूप से प्रभावित हो सकते हैं इतना है नहीं भारत के करीब 58 पीसदी लोग इसके गिरफ्त में हो सकते हैं ऐसे भी अनुमान लगाया जा रहे हैं वहीं गर्मी और कोरोना के कनेक्शन को लेकर भी बहुत सारी बाते सामने आ रही हैं यानि कि गर्मी आने पर कोरोना का संक्रम अंग कम हो सकता है मगर एक्सपर्ट्स का मानना है कि आँख बंद कर लेने से खत्रा टलने वाला नहीं क्योंकि ऐसी उमीद कम है दुनिया के कुछ ऐसे देश हैं जहां कोरोना ने तबाही मचाई है जहां जनवरी से अप्रेल तक बहुत गर्मी पड़ती है वेलूर के क्रिशन मेडिकल कॉलेज के रेटायर वीडियोलोजिस जैकप जॉनसन के मताविक ऐसी कोई उमीद नहीं है लेकिन अगर ऐसा हुआ भी तो सरदी आतियात एक कोरोना वायरस फिर से वापस आ जाएगा याने के कुल मिलाकर दर्मी उतनी ज्यादा एफेक्टिव तो नहीं होगी दुनिया के कई वेग्याने के मान रहे हैं कि भारत में कोरोना को पूरी तरीके से खत्म होने में कि मरीजों को देखने के लिए डॉक्टर्स की कमी ही नहीं होगी बलकि अगर डॉक्टर संक्रमित हो गया या मेडिकल स्टाफ संक्रमित हो गया तो वो जितने पेशेंट्स देखेगा उन सब को भी संक्रमित कर सकता है और फिर वो बाहर जाकर community में जाकर समुदाय में जाकर और भी ज्यादा infection फैला सकते हैं और ये बहुत घातक हो जाएगा इसलिए ventilator से ज्यादा हमारे देश को personal protective equipment PPEs की जरुरत है जो doctors, nurses और सारे medical staff के लिए बहुत जरूरी है अन्य था वो ही संक्रमित हो जाएंगे और community level तक के पहुंच जाएगा भारत में संक्रमा यही गलती इटली, France, Germany और अमारिका जैसे देश कर चुके हैं जो ventilator पर ज्यादा तरजीह दे रहे थे उसे ज्यादा importance दे रहे थे और PPE kits जैसी चीजों को नीचे रख रहे थे अपनी priority में अपनी प्रात्मिकता में और उन्हें आज नतीजा भुगतना पड़ रहा है। जरूर पताएं और जितना हो सकी ये सवाल सभी से पूछें इस वीडियो को शेयर कर फेसबुक पर वाट्साइप पर जहां कहीं भी शेयर करना चाहिए इस वीडियो को शेयर करें और इस सवाल का जवाब धूढने की कोशिश करें। झाल झाल